हेलो स्टूडेंट्स, मैं अंकुर बबेले आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Magnet Brains Hindi पर। Magnet Brains Hindi एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां हिंदी माध्यम की कक्षा 6 से लेकर कक्षा 12वीं तक का संपूर्ण पाठ्यक्रम बिल्कुल निःशुल्क में उपलब्ध कराया जा रहा है। मैग्नेट ब्रेन्स मतलब है फ्री एजुकेशन। यहां पर आपको किसी प्रकार का कोई पेमेंट देने की आवश्यकता नहीं होती, ना ही यहां पर ऐसा होता है कि आपको दो चैप्टर पढ़ा दिए फिर उसके बाद आपसे पेमेंट मांगे या किसी प्रकार का कोई सब्सक्रिप्शन मांगे। तो यहां पर आपको किसी प्रकार का कोई पेमेंट करने की आवश्यकता नहीं है। आपको यहां पर सभी वीडियोस मिलते हैं बिल्कुल निःशुल्क, वो भी क्वालिटी कंटेंट और क्वालिटी टीचर्स के साथ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, हम इस वीडियो के माध्यम से क्या देखेंगे। तो हमारा ये वीडियो होने वाला कक्षा नौवीं की सामाजिक विज्ञान का इतिहास, जो आप हमारी जो बुक चल रही है हिस्ट्री की, उसका चैप्टर नंबर फर्स्ट है जिसमें हम देख रहे हैं फ़्रांसीसी क्रांति। तो उसका एक टॉपिक है जिसमें हम देखेंगे डिरेक्ट्री शासित फ़्रांस। हम उस पर ये आ, ये शब्द समझने की कोशिश करेंगे कि डायरेक्टरी का मतलब क्या है। तो हम ये जानने की कोशिश रहेगी यहाँ पर कि डायरेक्टरी क्या है और ये कैसे फ्रांस को चलाने की इस डायरेक्टरी के द्वारा कोशिश की जा रही थी। इसके पहले हम क्या पढ़ चुके थे, तो इसके पहले हमने आतंक के राज के बारे में बात देखी हुई थी। हमने देखा था कि वहां पर एक रॉबेस्पियर सरकार आई हुई थी जिसने अपनी जो सख्त नीतियां लागू करने के लिए राशनिंग वगैरह कर दी, तो लोगों में बड़ी त्राही त्राही थी, बड़े नियम कानून टाइट कर दिए थे। तो वो एक साल का जो समय था उसको हमने क्या कहा था, आतंक का राज कहा था। उसके पहले हम क्या देख चुके थे, तो उसके पहले वाले वीडियो में हमने देखा था कि फ्रांस में राजतंत्र का उन्मूलन, मतलब जो राजशाही है या राजतंत्र है वो खत्म हो जाएगा और गणतंत्र की स्थापना। उस दौरान हम देख रहे थे कि कैसे जो मध्यम वर्ग के लोग हैं वो क्रांति कर रहे हैं, एक क्लब, पॉलिटिकल क्लब बनेंगे, राजनीतिक क्लब बनेंगे, जिनमें फेमस एक क्लब था जिसका नाम था जैकोबिन, है ना। उसने अपनी कुछ बातें रखी, जैकोबिन क्लब के माध्यम से लोगों के द्वारा बातें रखी गई और लास्ट में जाकर राजा की राजा को देशद्रोही पाया गया, उसकी हत्या कर दी गई, मतलब उसको फांसी पर चढ़ा दिया गया या जिसको कहते हैं हम सिर कलम कर दिया गया, और एक गणतंत्र की स्थापना वहां पर कर दी गई। तो ये बातें हम पिछले वीडियो के अंदर देख चुके थे, है ना। तो जिनने भी वो पुराने वीडियो ना देखे हों तो आप उन वीडियो पर भी जाकर उनको भी देखें ताकि आपका सीक्वेंस ना टूटे, आप अच्छे से पढ़ते रहें। अब ये वाला जो वीडियो है जिसमें हम डिरेक्ट्री शासित फ़्रांस के बारे में बात करने वाले हैं, तो ये डिरेक्ट्री शासित होगा क्या, है ना, कि डिरेक्ट्री शासित फ़्रांस में होगा क्या। तो जैसे ही जैकोबिन सरकार का पतन होगा, है ना, जैकोबिन सरकार का जैसे ही आ, पतन हो जाएगा, पतन का मतलब क्या होता है, पतन का मतलब होता है नाश या आ, उसका मिट जाना, है ना, मिट जाना। वो मतलब धीरे धीरे दबती चली जा रही है, उसका खत्म हो गई और उसका अस्तित्व नहीं बचा, तो वो पतन का मतलब, जैकोबिन सरकार का पतन मतलब वो सत्ता से हटी, उसका धीरे धीरे मामला खत्म हो गया। तो पावर किसके पास ट्रांसफर हो गई, तो सत्ता जिसके पास चली गई वो सत्ता जाने वाला वर्ग था मध्यम वर्ग। तो मध्यम वर्ग में सभी वर्ग के पास नहीं गई कि हर एक व्यक्ति के पास सत्ता चली गई, सत्ता गई है किसके पास, संपन्न तबके के पास। संपन्न तबके से मतलब क्या समझ में आ रहा है, तो संपन्न तबका मतलब जो मध्यम वर्ग में भी जो रईस टाइप के लोग होंगे, है ना, मध्यम वर्गों के सभी लोगों को मिलाएं तो उनमें जो अमीर टाइप के लोग होंगे, संपन्न होंगे हर तरीके से, उनके पास सत्ता चली जाती है। आपको मैंने कई बार बताया है कि सत्ता कई बार व्यक्ति को घमंड में चूर करने पर मजबूर कर देती है, सत्ता होती ही ऐसी है।
मध्यम वर्ग के पास जैसे ही सत्ता गई, चूंकि वो पैसे वाले थे तो उनको जो भी उनके मन में इच्छा रही हो, उन जैसे ही उनके पास गई तो उनने क्या किया, एक नया संविधान तैयार किया, एक नया संविधान बनाया गया। उस नए संविधान में उनने क्या किया, खुद तो संपत्ति वाले थे लेकिन जिनके पास संपत्ति नहीं है उनके बारे में कोई बात नहीं की। मतलब वही स्थिति टस की मस जैसी स्थिति थी, बस थोड़ी बहुत बदली है कि ऊंट इस करवट बैठा था तो अब इस करवट बैठ गया है, बस और कुछ नहीं, ऊंट बैठा ही हुआ है, है ना। तो कुछ मामला अभी आपका सुधरा नहीं था। तो यहां पर क्या हुआ, नया संविधान बनाया गया। इस नए संविधान में जो संपत्ति विहीन तबका है, संपत्ति विहीन का मतलब जिनके पास संपत्ति नहीं है, जिनके पास प्रॉपर्टी नहीं है, उस तबके के मतलब उस समूह के लिए मताधिकार से उसको वंचित कर दिया गया, उसको मताधिकार का अधिकार नहीं दिया गया। यह नए संविधान में बात की गई। इस संविधान के अंतर्गत दो चुनी गई विधान परिषदों का प्रावधान किया गया है ना। कितनी विधान परिषदें बनाई जाएंगी? दो विधान परिषदें बनाई जाएंगी जो निर्वाचित होंगी, वोट के द्वारा आएंगी, लेकिन उस वोट में संपत्ति विहीन जो व्यक्ति है उनको अधिकार नहीं था। सिर्फ किसके पास था? संपत्तिवान लोगों के पास वोट डालने का अधिकार था, है ना। तो दो विधान परिषदें चुन ली गई और इन विधान परिषदों ने शासन चलाने के लिए एक डायरेक्टरी को चुना हुआ था, है ना, एक डायरेक्टरी चुनी थी। तो अब डायरेक्टरी समझ में आ गई कि यार एक डायरेक्टरी तो आप समझते होंगे कि डायरेक्टरी कई बार आपने डॉस में भी पढ़ी होगी, कंप्यूटर पढ़ते होंगे तो उसमें भी, तो हमारा ये उससे संबंध नहीं है। यहाँ पर एक कुछ लोगों का समूह है जिसको डायरेक्टरी जो निर्देशित करने का काम करेगा, शासन चलाने का काम करेगा, उसको डायरेक्टरी, जिसे हम अपने यहाँ पर क्या कहते हैं, कार्यपालिका कहते हैं, एग्जीक्यूटिव कहते हैं, वही वहां पर क्या कहलाई, डायरेक्टरी। संख्या अलग है, हमारे यहाँ पर संख्या कुछ और है, उनके यहाँ पर कुछ और है। तो उनने क्या किया कि इन दो जो दो आपकी जो चुनी गई विधान परिषदें हैं, इन दोनों विधान परिषदों ने क्या कर दिया, इन विधान परिषदों के माध्यम से पांच सदस्यों वाली एक, है ना, पांच सदस्यों वाली एक कार्यपालिका का गठन किया गया या एक कार्यपालिका बनाई गई, जिसको क्या कहा गया, डायरेक्टरी कहा गया। अब ये डायरेक्टरी के साथ बड़ी समस्या थी और ये डायरेक्टरी बनाई क्यों गई होगी, पहले तो ये बात आती है कि सर ये पांच वाली क्यों बनाई होगी, क्योंकि अगर हम इसके पहले देखें, इस नए संविधान के पहले चले जाते हैं, जब हम बात कर रहे हैं अपने पिछले के पिछले वीडियो में जहां पर हम राजतंत्र का उन्मूलन मतलब राजतंत्र खत्म हो रहा है, तो यहां पर अगर आप इसके पहले चले जाएं तो राजतंत्र क्या करता है, राजतंत्र में राजा प्रमुख होता है और राजा प्रमुख होगा मतलब सारी शक्तियों का केंद्र यही होगा। तो एक व्यक्ति सारी शक्तियों का केंद्र होगा तो वो अच्छा भी कर सकता है, बुरा भी कर सकता है, उसके पास सारी सीमाएं, मतलब उसके ऊपर रोक टोक नहीं थी, मतलब ये कैसा था, निरंकुश टाइप का था। तो एक ही व्यक्ति के पास शक्तियों का केंद्रीकरण ना हो, है ना, एक व्यक्ति केंद्रित कार्यपालिका ना हो, इसके लिए ही इनने क्या की है, डायरेक्टरी बनाई है। इससे बचने की यहां पर कोशिश की गई कि चार पांच लोगों को यहां पर डाल दें। अब डायरेक्टरी में भी हम अगर देखें तो डायरेक्टरी जो है वो स्थिर नहीं थी, बड़ी अस्थिरता जैसी स्थिति थी, चला नहीं पा रही थी। क्यों नहीं चला पा रही थी? बोले सर यार इतना अच्छा कॉन्सेप्ट तो निकाला है, फिर क्यों नहीं चला पा रही है? तो नहीं चला पाने के पीछे कारण क्या है कि इनके झगड़े होते रहते, कभी इस विधान परिषद में कभी उस विधान परिषद में, इनमें कुछ ना कुछ विधान परिषदों के अंदर इनके मेंबरों में या दूसरे लोगों के साथ इनका कुछ ना कुछ झगड़ा चलता रहता था। इस कारण से कहा गया कि डायरेक्टरी में जो है राजनीतिक क्या थी, अस्थिरता थी, राजनीतिक तरीके से स्टेबल या स्थिर नहीं हुआ करती थी। और जब ये डायरेक्टरी अस्थिर हुई तो इस डायरेक्टरी ने ही क्या मौका दे दिया कि एक तानाशाही के लिए एक मौका दे दिया कि एक तानाशाह आ जाए। तो वो तानाशाह कौन आया, सैनिक तानाशाही यहां पर आई, जिसको कहा गया नेपोलियन बोनापार्ट। तो इस डायरेक्टरी शासन के बाद ही फ्रांस पर किसका शासन आ पाया, नेपोलियन बोनापार्ट का शासन स्थापित हो जाता है। हालांकि जो ये क्रांतिकारी सरकार बनी हुई थी, है ना, इस क्रांतिकारी सरकार के द्वारा सभी लोगों का समर्थन जीतने के लिए या सभी लोगों का समर्थन प्राप्त करने के लिए इसने बड़ी कोशिशें की। आप देख रहे हैं अलग अलग ये ऐसे कुछ बना दिए, कहीं कुछ कर दिया, तो ये सारी चीजें उसने सभी वर्गों का समर्थन प्राप्त करने के लिए किया हुआ था। लेकिन उसके बाद भी डायरेक्टरी में अस्थिरता थी, उस अस्थिरता के कारण नेपोलियन बोनापार्ट को एक मौका मिल गया। नेपोलियन बोनापार्ट का उदय हो जाएगा और वो आगे जाकर फ्रांस का सम्राट बनेगा, उसके बारे में हम पढ़ेंगे भी। अगर आप देखें कि सरकार यहां पर बदल रही है, पहले राजतंत्र हुआ, फिर क्रांति भी आई, क्रांति के बाद फिर एक क्रांतिकारी सरकार बनी, उस क्रांतिकारी सरकार में हमने देखा कि अब सत्ता किसके हाथ में चली गई, मध्यम वर्ग के पास। पहले जैकोबिन की सरकार आई, जैकोबिन से फिर अब मध्यम वर्ग के जो समृद्धवान लोग हैं उनके पास सरकार आई। तो इस दौरान में जब सरकारें बदल रही थी ना, सरकारों के स्वरूप बदल रहे थे, लेकिन इन स्वरूपों के बदलने के बाद भी यहाँ पर जो फ्रांस की क्रांति ने दुनिया को दिया था उन चीजों को नहीं बदला। क्या दिया था इस दौरान? स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व, है ना, ये क्या रहे, इनके आदर्श हमेशा बने रहे, इनको कोई नुकसान नहीं हुआ। तो दुनिया को फ्रांस की क्रांति से यही तो चीजें मिली हैं, तीन शब्द मिले हैं बड़े, तीन भावनाएं, स्वतंत्रता की, समानता की और बंधुत्व की भावना यहां पर दी गई है यहां पर, ठीक। और ये जो तीनों शब्द हैं ये केवल इनके लिए नहीं थे कि केवल भाई इनका ही कुछ काम होगा कि इनकी, तो ये आगामी सदी में ना सिर्फ फ्रांस के लिए बल्कि पूरे विश्व के लिए, पूरे यूरोप के लिए राजनीतिक आंदोलनों को प्रेरित करने वाले शब्द बन जाते हैं। कौन कौन से? स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व, ये तीनों शब्द पूरे यूरोप के अंदर अलग अलग जगह पर जो क्रांतियां होती हैं, वहां पर जो राजनीतिक आंदोलन होते हैं, उनको प्रेरित करने की कोशिश करते हैं। हमने ये भी देखा था कि भाई यहां पर सरकार के द्वारा अलग अलग प्रकार की कोशिश की गई। तो ये सारा सिस्टम जो है ये आपका डिरेक्ट्री शासित फ़्रांस के अंदर आप देखेंगे, है ना। तो डिरेक्ट्री शासित को एक मिनट में फिर से देख लें, जैकोबिन का पतन, डायरेक्टरी का आना, दो विधान परिषदों का लगना, डायरेक्टरी क्या है, पांच लोगों का एक समूह है, एक कार्यपालिका है जो कार्य करती है यहां पर, है ना। लेकिन ये सरकारें बदली तब भी हमारा समानता बंधुत्व का नारा यहां पर नहीं बदला। Magnet brains dot com एक वेबसाइट बनाई गई है आपकी सुविधा के लिए और एक एप्लीकेशन भी बनाई गई है, आप प्ले स्टोर पर जाकर एप्लीकेशन भी डाउनलोड कर सकते हैं। ये क्यों बनाया गया है? ताकि आपकी पढ़ाई सिस्टमेटिक चलती रहे, आपकी पढ़ाई में किसी प्रकार की कोई बाधा ना आए, इसके लिए magnet brains dot com website बनाई गई है। आप गूगल पर टाइप करेंगे magnet brains dot com, जैसे ही टाइप करेंगे तो मैग्नेट ब्रेन्स का पेज खुलेगा, वहां पर जाकर आपको सिलेक्ट करना है Hindi Medium, इंग्लिश मीडियम, जो भी आपका मीडियम है, Hindi medium, English medium, spoken English, NTSC, olympiad, UP board, जो भी आपका मीडियम है या जो भी आप जो भी चीजें आप पढ़ने पढ़ने वाले हैं। आपने मान लिया कि आपने Hindi Medium सेलेक्ट किया, फिर आपको क्लास सेलेक्ट करनी है बारह ग्यारह दस नौ आठ कौन सी है, अपन ने सेलेक्ट करी कि हम भैया कक्षा नौ वाले हैं। जैसे ही कक्षा नौ में जाएंगे आप तो फिर आपको आपके सामने आपके टीचर आ जाएंगे। तो आपको आपके टीचर सेलेक्ट करने के भाई आपको क्या पढ़ना है, तो आप जो भी आप फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ है ना, सोशल साइंस, जो भी सब्जेक्ट यहाँ पर डले हैं उनको आपको बहुत आसानी से आप पढ़ सकते हैं। मान लीजिए कि आपको सोशल साइंस पढ़ना है और आपने वॉच नाउ पर क्लिक किया। अब वॉच नाउ पर क्लिक करने से होगा क्या, तो जैसे ही आप वॉच नाउ पर क्लिक करेंगे आप देखेंगे कि ये प्ले लिस्ट खुल गई है। ये प्ले लिस्ट खुल गई है और इस पर आप देखेंगे कि आपको एक चैप्टर के बाद फिर उस चैप्टर के सभी वीडियो, उसका सॉल्यूशन है ना, topic wise, sub topic wise, most important question, सब कुछ आपको यहाँ पर मिलेगा। फिर ऐसे आप आसानी से क्या है अपनी पढ़ाई जारी रख सकते हैं, आसानी से आप पढ़ सकते हैं कि आपको ऐसे सारे सिस्टमेटिक इंट्रोडक्शन से लेकर लास्ट तक के सारे पोर्शन आपको एक एक करके देखने को मिल जाएंगे। और इसके बदले में हम क्या चाहते हैं, तो आप सभी लोग ये जानते हैं कि Magnet Brains Hindi Hindi माध्यम के विद्यार्थियों के लिए कक्षा 6 से लेकर कक्षा 12वीं तक का संपूर्ण पाठ्यक्रम निःशुल्क में उपलब्ध करा रहा है। तो अब आपको करना क्या है, आपको हमारे चैनल Magnet Brains Hindi को सब्सक्राइब करना है, जो भी वीडियोस आते हैं उनको लाइक करें और अपने दोस्तों में जमकर शेयर करें। कमेंट कर कर हमें भी बताएं कि वीडियोस कैसे लग रहे हैं। धन्यवाद।